इसको थोड़ा हम ध्यांग से देखेंगे लिखा है पंचाक्षर मंत्र का महात्मे ये श्री कृष्ण परमात्मा ने ही पूछा है उपमन्यू को और उपमन्यू जी ने कहा कि है देवकी नंदन पंचाक्षर मंत्र के महात्मे का विस्तार पूर्वक वरणन तो सो करोड पंचाक्षर येह मंत्र जो है समस्त शिव भक्तों के संपूर्ण अर्थ का साधक कहा गया है इस मंत्र में अक्षर तो थोड़े ही है परंतु ये महान अर्थ से संपन्न है येह वेद का सार तत्व है मोक्ष देने वाला है और शिव की आग्या से सिद्ध है संदेह शुन्य है तथा शिवस्वरूप वाक्य है जैसे ये घोर संसार सागर अनादिकाल से प्रवृत है वैसे ही शिवजी भी अनादिकाल से ही नित्य विराजमान है यह पंचाक्षर मंत्र उनका वाचक है और वे शिव जो है वे वाच्य है तो वाचक और वाच्य रूप होने के कारण पर शिव का विदिवाक्या है ये कहा गया है अब तो कहते हैं कि मंत्रों की संख्या बहुत होने पर भी जिस विमल शडक्षर मंत्र का निर्मान सरवग्न शिव ने किया है उसके समान कहीं कोई दूसरा मंत्र नहीं है इस प्रकार पंचाक्षर के महात्मे का वर्णन करते हुए कह के हिरदई में ओम नमह शिवाय यह शडक्षर मंत्र प्रतिष्ठित है उसे दूसरे बहु संख्यक मंत्रों और अनेक विश्टृत शास्तरों से क्या प्रयोजन है जिसने ओम नमह शिवाय इस मंत्र का जप ढपूर्वक अपना लिया है उसने संपूर्ण शास्त्र पढ़ लिया और समस्त शुभ कृत्यों का अनुष्ठान पूरा कर लिया आदी में नमहपद से युक्त शिवाय ये तीन अक्षर जिसकी जिहुआ के अगर भाग में विद्यमान है उसका जीवन सफल हो गया पंचाक्षर मंतर के जप में लगा हुआ पुरुष्यदी पंडित मूर्ख अन्तियज अथ्वा अधम भी हो तो वह पाप पंजर से मुक्त हो जाता है पाप रुपी पिंजडे से मुक्त हो जाता है पंचाक्षर मंत्र की और महिमा बताते हुए यहां पर देवीमा ने बहुत करुणा से एक अच्छा प्रश्ण पूछा है कि जब एकदम आगे वाला समय आएगा जब मनुष्य धर्म से विमुख होकर के सारा संसार जो है वह पाप मई अंधकार से अच्छा दित हो जाएगा न वरन बचेगा न आश्रम बचेगा न एकदम धर्मसंकट उपस्तित हो जाएगा सबका अधिकार जो है वह संदिक्ध अनिश्चित और विपरीत हो जाएगा उपदेश की प्रणाली भी नश्ट हो जाएगी उस समय यदि किसी परिस्थिती में यदि आपके कोई भक्त हैं उनको मुक्त होना हो तो क्या आधार होगा यहां पर महादेव जी ने स्पष्ट कहा है ऐसे समय भी ऐसे यदि कैसे भी मनुश्य हों जो कुटिल चित्वाले हो निर्दय हों क्रोधी पापी कामी हों तो वे भी यदि एक बार भी रिदय से यदि भक्ति पूर्वक पंचाक्षर मंत्र से एक ही बार मेरा पूजन कर लेंगे तब भी वे इस मंत्र के ही प्रताप से मेरे धाम में पहुँच जाएंगे तो इसका सिधा सादार्थ हमको समझ ना हो तो यह है कि समय के ऐसा भी बदल जाए हम जिस काल में जी रहे हैं तो समय कितना भी बदला हुआ क्यों न दिखाई दे बलके यदि समय ऐसा कुछ आ जाए तो फिर उस समय तो भगवत भजन और जोर से करना चाहिए सुख में थोड़ा कम भी हो जाए तो ज्यादा पर कर्म है यह तो खूब अच्छे से होना ही चाहिए तो समय बदलता रहेगा लेकिन हमको तो अपने अपनी तरह से ही वो करना चाहिए यहाँ पर कहा गया है कि यह जो शीव मंत्र है यह जो ओम नमशिवाई मंत्र है इसकी उपदेश परमपरा ये है कि स्वयम भगवान शीव ने ही सबसे पहले इस मंत्र का उपदेश किया है पहले शिश्य कौन है इनके बोले यहाँ पर लिखा है ब्रह्मा जी ने वो मंत्र प्राप्त किया फिर ब्रह्मा जी ने रिशियों को दिया तो इस प्रकार इसकी उपदेश परमपरा बताया है इसके बाद में ये जो पंच पंचाक्षरी विद्या यानि स्त्रिलिंग में कहा गया और देवी स्वरूपिनी इस पंचाक्षरी विद्या का अध्भुत यहां पर वरनन किया गया है और इसके बाद में फिर इस मंत्र के रिशी, छंद, देवता, बीज, शक्ती और अंग न्यास आदी भी विचार किया ग इडा ये क्रमशह पांचों अक्षरों के छंद है इस तरह से पूरी पूरी विधी यहां पर बताया गया है। इसके बाद में फिर ये कहा गया कि गुरु से मंत्र लेना और उसके बाद में जब करना ये बहुत अच्छा है। अस्पष्ट पदों एवं अक्षरों के साथ उचे नीचे स्वर से युक्त और स्पष्ट रूप में मंत्र का वानी के द्वारा उच्चारण किया जाए तो ये वाचिक जब कहलाता है और फिर जिस जब में केवल जिहवा मात्र हिलती है अत्वा बहुत धीमेश्वर से अक्षरों का उच्चारण होता है तथा जो दूसरों के कान में पढ़ने पर भी उन्हें कुछ सुनाई नहीं देता ऐसे जब को उपांशु कहते हैं जिस जब में अक्षर पंक्ति का एक वर्ण से दूसरे वर्ण का एक पद से दूसरे पद का और शब्द तथा अर्थ का मन के द्वारा बारंबार चिंतन मात्र होता है वह मानस जब कहलाता है वाचिक जप एक गुना ही फल देता है उपांशु जप सो गुना फल देने वाला बताया जाता है मानस जप का फल सहसर गुना कहा गया है तथा सगर्भ और अगर्भ ये दो प्रकार के जप और होते हैं तो वह है सगर भजब और प्राणायाम के बिना जो जब किया जाता है वह अगर भजब है तो प्राणायाम पूरवक जब करते हैं सगर भजब हो गया और ये बहुत अच्छा माना जाता है तो प्राणायाम वैसे कहा जाता है कि अगर जब भी यदी हो तो भी उसमें आदी और अंत में प्राणायाम कर लेना श्रेष्ठ है तो कुल कई प्रकार के पांच यहां पर प्रकार के जब का वरणन करके इसके बाद में इसकी महिमा इस तरह से बताया गया